दूस्तो आज केल के जानवर इतने खुरापाती और मस्ती खूर हो चुके हैं जिनकी हरकतों को देखकर रोटता हुआ बंदा भी हस पड़ेगा तो यार आज के इस एपिसोड में हम जानवरों के कुछ ऐसे यतरंगी और खुरापाती हरकतों को दिखाने वाले हैं जिसे देखकर पका आप हम संस के लोड़ पॉर्ट हो जाएंगे तो यार देर किस बात की चलिए इस वीडियो की सुरुआत करते हैं जिसका टाइटल है अब यार यह तो आपने सुनाई होगा कि लड़ाई के लिए जिगर चाहिए लेकिन भाया इस क्लिप को देखकर तो यह कहीं से भी सच नहीं लग रहा है बाई साब डॉग भी सोच रहा होगा कि यह भगवान अच्छा हुआ मैं टाइम पर वापस आ गया वरना आज तो लेने के देने पर जाते अब यार यह तो आप जानते ही होंगे कि कववा बेहती चालांग पंची है इसलिए कोई भी जानवर इससे पंगा नहीं लेता पर भाईया यह डॉग इसकी परवाह किये बिना जब इसको पकड़ने की कोशिस कर रहा था तो भाई साब कववे ने इसको ऐसा मजा चकाया ज अब भाई यहां पर कुछ लोग मिलकर इस भेण को काफी प्यार से खाना खिला रहे थे और भेण भी खूब मजे से खा रही थी कि भाईया तभी पीछे से एक बंदर आया और इसका खाना चेन कर खाने लगा प्यारा तो गेम बजाना पड़े भाई साब बंदर ने जितना इसका खाना नहीं खाया उससे ज्यादा तो इस भेड ने इसकी कुटाई कर दी अब भाई इस क्लिप को देखकर तो ऐसा लगता है कि इन दो पिल्लों ने कुछ सस्ता नसा कर रखा है तभी तो ये टब में घुश कर जबज़स फाइट कर रहे हैं और इधर मुर्गियां भी जोंड में आकर इनके लड़ाई के मजे ले रही हैं भाई साब पिल्ले भी यही सोच रहे होंगे या भी भागो अपने अपने गर यहां कोई तमासा लगा हुआ है दूस्तों जानवरों की अतरंगी हरकतों में बैल भी किसी से कम नहीं है जैसा कि इस किलीप में यह बैल अपने गोटियों की खुजली मिटाने के लिए किस तरह इस डंडे का सहारा ले रहा है भाई सब कैमरा मेंन को देखर बैल भी सोच रहा होगा कि अबे चा तुमको नहीं होती क्या कुजली अब भाई इस किलीप में यह कुत्ता इस बकरे को इतना नजदीक से घूर रहा था कि बकरे की सिट्टी पिट्टी गूम हो गई और यह सब देखर बकरे के दोस्त ने कुछ ऐसा किया कि तुरंत बाजे उल्डी पड़ गई भाई साब कुत्ता भी सोच रहा होगा कि यार मैंने तेरा क्या विगाड़ा है जो इस कदर मेरे पिछे पड़ गया है दोस्तो वीडियो मजदाल लग रही हो तो यार वीडियो को लाइक जरू करना ठीक है और हाँ साथ ही हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस वक्त किस गाओं कि सहर या किस देश से इस वीडियो को देख रहे हैं ताकि हमें भी पता चले कि भई हमारी वीडियो कहां कहां तक पहुंच रही है अब भाई यहाँ पर यह लेपर जब रात को इस घर में गुस गया तो पूरे कमरे की तलासी करने के बाद भी इसको कुछ भी नसीब नहीं हुआ जिससे यह नेरास होकर चला गया अब भाई इस क्लीप में यह बंदा जब अपने डॉग को ले गया घुमाने तो डॉग मालिक से आगे आगे चल रहा था कि भाई यह तभी अचानक पता नहीं क्या हुआ कि यह ग्राउंड हॉग इस कुट्टे के पीछे ही पड़ गया जिससे इनके भी जोरदार लडाई शुरू हो गई भाई साब ग्राउंड हॉग का गुसा देखकर तो यही लग रहा है कि अगर मालिक इनको नहीं चुड़ाता तो आज यह कुट्टे की वाट ही लगा देता दोस्तो कुट जानने की उस सुकता सिर्फ इंसानों में ही नहीं बलकि जानवरों में भी खूब होता है जैसे यहां डॉल्फिन पूल के ग्लास वाले साइड पर जब यह दो गिलहरियां आकर खेल रही थी तो इनको देखने के लिए किस तरह यह चारो डॉल्फिन बिजैन हो गई अब भाई लगे हाथ इन जिराप के मज़ेदार फाइट को भी देख लीजिए कि कैसे यह दोनों किसी आपसे बाग के लिए नोग जोक वाले फनी अंदाज में लड़ रहे हैं मानो यह दोनों मिया बेबी हूँ अब भाई मिलिये इस बिल्ली से जो चुप चाप इस बंदे के बगल में सिर्फ इसलिए बैटी है ताकि यह गाय का दूद बी सके और वो भी डायरेक्ट क्यों यकिन नहीं हो रहा तो आप खुदी देखिए अब भाई मिलिये इस महतरमा से जो इस रकूर को जब एक एक करके मुफली खिला रही थी कि भाई यह तभी इस रकूर ने लगाया दिमाग और फिर इनके हाँ से पूरा पैकेट छीन कर निकल लिया और यह महतरमा इसके पीछे पीछे दोड़ती रह गई तुटबाए गया और हाँ यदि आपने हमारी गेमिंग चैनल फैक्ट जो गेमिंग को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जाओ जल्दी से सब्सक्राइब करो क्योंकि हमने माइनक्राप की सीरीज को सुरू कर दिया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो हाँ यार कैसी लगी ये वीडियो उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और हाँ यदि इस वीडियो का एक और पार्ट चाहिए तो कमेट में नेक्स पार्ट लिखकर जरू बताएं और साथ ही इस वीडियो को लाइक भी कर दें और हाँ ऐसी और मज़ेदार वीडियो देखने के लें चाहें को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पस अलिट कर लें थैंक्स पॉर वाचिंग